अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider TV. दोस्तों, दुनिया में जितनी भी इमारतें बनाई जाती हैं वो सब माहिर इंजीनियर्स का कमाल होता है। वैसे तो आप सबने बहुत से माहिर तरीन मिस्त्रियों को देखा होगा, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के ऐसे निकम्मे तरीन मिस्त्रियों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनकी कंस्ट्रक्शन देखकर तो शैतान को भी हार्ट अटैक आ जाएगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, एक मिस्त्री का सबसे इंपॉर्टेंट काम किसी भी दीवार को लेवल करके बनाना होता है। इसी से उसके तजर्बे और महारत का पता चलता है। लेकिन अगर मिस्त्री चौथी फेल हो और इसे इंजीनियरिंग की ई भी ना आती हो तो इसकी कंस्ट्रक्शन का हाल कुछ इस तरह हो जाता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक मिस्त्री ने सीधी दीवार बनाने की पूरी कोशिश की, लेकिन क्योंकि ये भट्टे पर ईंटें बनाकर इंजीनियर बना था सो इससे दीवार सीधी बनी ही नहीं। वैसे तो इसने जो मास्टरपीस बनाया था वो हर कोई नहीं बना सकता, लेकिन फिर भी इस घर के ऑनर को ये दीवार देखकर हार्ट अटैक आ गया होगा। दोस्तों, वैसे तो आप सबने बहुत से ऐसे माहिर मिस्त्रियों को देखा होगा जो दीवारों को बहुत ही परफेक्ट तरीके से प्लास्टर करते हैं, लेकिन क्या हो अगर कोई इंजीनियर सस्ता नशा करके घर बनाना स्टार्ट कर दे। वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक मिस्त्री भंग पीकर दीवार को प्लास्टर करने की कोशिश कर रहा है। ये नशे में इतना धुत है कि इसे समझ ही नहीं आ रही कि आखिर करना क्या है। ये कभी इस दीवार से टकराता है तो कभी उस दीवार से। वेल, अपनी तरफ से तो ये दीवार पर प्लास्टर करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन असल में ये खुद ही भंग पीकर जहाज बना हुआ है और इसे पता ही नहीं है कि आखिर इसे करना क्या है। बहरहाल जो भी हो, ये मिस्त्री वाकई ही में जूतों के लायक है। दोस्तों, आप सबने एक बात सुनी होगी कि team work is dream work, लेकिन क्या आपने कभी team work is death work के बारे में सुना है? वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें दो पाकिस्तानी वर्कर कंस्ट्रक्शन के नाम पर मौत का खेल खेल रहे हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि इनमें से एक वर्कर ने घर की छत पर एक ड्रम के ऊपर सीढ़ी को लटकाया हुआ है और इस सीढ़ी के कोने से रस्सी के सहारे दूसरा वर्कर लटका हुआ है और पेंट कर रहा है। वेल, अपने दोस्त पर भरोसा होना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन इस लेवल का भरोसा तो शायद कोई अपनी सोल मेट पर भी नहीं कर पाएगा। बहरहाल इन लोगों का पेट कंप्लीट हुआ या फिर ये अल्लाह को प्यारे हो गए, इस बात का तो पता नहीं, लेकिन इससे बड़ी हमाकत दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं है कि जब भी कोई शख्स अपना नया घर तामीर करवाता है तो वो अच्छे से अच्छा मिस्त्री तलाश करता है, लेकिन जब बंदे पैसे बचाने के लिए सस्ते मिस्त्रियों से काम करवाते हैं तो घर का हाल कुछ इस तरह हो जाता है। ये जो घर आप दिख रहे हैं इससे कुछ सस्ता नशा करने वाले मिस्त्रियों ने मिलकर तामीर किया था। इसे तामीर हुए अभी कुछ ही दिन हुए थे कि ये पूरा का पूरा घर क्रैक हो गया। मजे की बात यह है कि इस घर के मालिक ने जुगाड़ लगाया और घर को गिरने से बचाने के लिए पूरा का पूरा घर बेल्ट से बांध दिया, लेकिन बहरहाल इसका कुछ फायदा नहीं हुआ और कुछ देर बाद घर बुरी तरह तबाह हो गया था।
एनीवे जो भी हो, इस घर को बनाने वाले मिस्त्रियों को नोबेल प्राइज तो मिलना ही चाहिए। दोस्तों, आप सबने बहुत से ऐसे मिस्त्री देखे होंगे जो खुद तो बहुत ही कम काम करते हैं और सारा काम अपने मजदूरों से करवाते हैं, लेकिन क्या हो अगर कोई मजदूर मिस्त्री से भी ज्यादा आलसी और ढीठ हो। वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक इंजीनियर ने अपने वर्कर को फर्श पर लगाने के लिए टाइल का पीस काटने के लिए कहा था, लेकिन जब ये इस टाइल को काट कर लाया तो वो टाइल उल्टी थी। अब ये इंजीनियर उस वक्त को कोस रहा था जब इसने अपने वर्कर को टाइल काटने के लिए कहा था। वेल, अब अगर उस्ताद ही आलसी होंगे तो शागिर्दों से क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है। दोस्तों, जब भी कोई घर तामीर किया जाता है तो इसमें हर कमरे के साथ वेंटिलेशन के लिए खिड़की ज़रूर लगाई जाती है, लेकिन क्या हो अगर कोई इंजीनियर ऐसी खिड़की लगा दे जिसे खोलना ही इम्पॉसिबल हो। वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक इंजीनियर ने किसी बिल्डिंग के अंदर विंडोज़ को इस तरह लगा दिया कि इन्हें कोई माई का लाल भी ओपन नहीं कर सकता था। सोचने की बात यह है कि आखिर इसने ये विंडोज़ डिज़ाइन कैसे की होंगी। इस डूड मिस्त्री ने ये विंडोज लगा तो दी थी, लेकिन अब ये विंडो इससे खुद भी ओपन नहीं हो रही थी। बहरहाल जो भी हो, ये सीन वाकई ही में देखने लायक था। दोस्तों, आमतौर पर एक घर की तामीर एक माहिर मिस्त्री करता है, लेकिन क्या हो अगर किसी इमारत को एक नहीं बल्कि चार चार मिस्त्री बना रहे हों, लेकिन फिर भी वो पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन एक डिजास्टर में बदल जाए। वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें कुछ निकम्मे मिस्त्री एक घर की दीवार को बनाने की नाकाम कोशिश कर रहे थे, लेकिन मजे की बात यह है कि इन चारों की इंजीनियरिंग बुरी तरह फेल हो गई और ये दीवार बनने के दौरान ही जमीन पर गिर गई। जस्ट इमेजिन कि ये सीन देखकर इन घर वालों का क्या हाल हुआ होगा। ये नजारा वाकई में देखने लायक था। दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक बंदे ने अपने घर में दीवार के अंदर स्विच लगवाने के लिए एक इलेक्ट्रिशियन को बुलवाया था, लेकिन इस इलेक्ट्रिशियन ने स्विच लगाने की बजाय पूरी की पूरी दीवार को ही तोड़कर तबाह कर दिया। असल में इस इलेक्ट्रिशियन ने स्विच लगाने वाली जगह को काटने की बजाय इसे हथौड़े से तोड़ना शुरू कर दिया था और ये दीवार पलाई की बनी हुई थी, इसलिए टूटकर रेजा रेजा हो गई। वेल, अब बंदा नौसिखियों से काम करवाने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो होगा ही। दोस्तों, मोबाइल एक ऐसी चीज़ है जो हर इंसान को ही अजीज़ है। हम हमेशा इसे कवर लगा कर रखते हैं ताकि ये ख़राब ना हो, लेकिन ये जो मिस्त्री आप दिख रहे हैं इसे अपने मोबाइल से कुछ ज़्यादा ही प्यार था। ये कंस्ट्रक्शन साइट पर काम कर रहा था और इसे डर था कि कहीं इसकी जेब से मोबाइल गिरकर टूट ना जाए। इसने काम छोड़कर वहां पर पड़े लोहे को काटा और इससे अपने मोबाइल का कवर बना डाला। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसने कवर के ऊपर लॉक लगाने वाली जगह भी बनाई और इसमें बाकायदा ताला लगाकर इसे लॉक भी कर दिया। बहरहाल जो भी हो, ये बंदा वाकई में लेजेंड था।
दोस्तों, ये बात तो हम सब जानते हैं कि किसी भी नए घर की तामीर करवाने के लिए पहले पुराने घर को डिमोलिश करना पड़ता है। वैसे तो घर को बनाने से तोड़ना ज़्यादा आसान होता है, लेकिन कुछ मिस्त्री ऐसे होते हैं जिनसे इतना सा भी काम ठीक से नहीं हो पाता। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें एक डूड मिस्त्री हथौड़े से घर को डिमोलिश करने की कोशिश कर रहा है। इसने जैसे ही एक दीवार को ज़रब लगाने की कोशिश की तो इसका अपना ही बैलेंस आउट हो गया और ना सिर्फ इसके हाथ से हथौड़ा गिर गया बल्कि ये बेचारा खुद भी नीचे जा पड़ा। वेल, अब जिस मिस्त्री से घर टूट नहीं रहा वो इसे बनाएगा कैसे? दोस्तों, अगर डंप ट्रक की बात की जाए तो किसी भी कंस्ट्रक्शन वर्क में ये बहुत ही अहम किरदार अदा करता है, लेकिन अगर इस डंप ट्रक का ड्राइवर ज्यादा लस्सी पी ले तो इसका काम कुछ इस तरह हो जाता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें एक हैवी व्हीकल ड्राइवर अपने डंप ट्रक से रेत कंटेनर में अनलोड करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इसका अंदाजा बुरी तरह फेल हो गया और क्रश्ड कंटेनर में गिरने की बजाय जमीन पर गिर गई। इसने अपनी बेवकूफ़ी की वजह से सारी क्रश जाया कर दी थी। वेल, अब बंदा ओवर कॉन्फिडेंट होगा तो ऐसा तो होगा ही। दोस्तों, नॉर्मली मिस्त्री एक बाथरूम में एक ही टॉयलेट सीट लगाता है, लेकिन इस इंजीनियर ने पापा की परियों के लिए एक साथ पांच टॉयलेट सीट्स लगा दी ताकि वो आराम से बैठकर अपनी डिस्कशंस वगैरह कर सकें। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि एक मिस्त्री ने तो पबजी प्लेयर्स की ज़रूरत को मद्देनजर रखते हुए चेयर को ही टॉयलेट सीट में बदल दिया है ताकि पबजी बॉयज आराम से टॉयलेट में बैठकर गेम को एंजॉय कर सकें। वेल, इस तरह के लेजेंडरी इंजीनियर्स हर जगह देखने को नहीं मिलते। दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने इस तरह की सीमेंट मिक्स करने वाली मशीन देखी होगी, लेकिन जब ये मशीन किसी अनाड़ी वर्कर के हाथ में लग जाए तो इसका कुछ ऐसा हाल हो जाता है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इसमें एक वर्कर मशीन में सीमेंट मिक्स कर रहा था। जैसे ही इस मिक्सर ने घूमना स्टार्ट किया, इससे ये संभाला ही नहीं गया और पूरी मशीन नीचे गिर गई और जमीन पर ही गोल गोल घूमना स्टार्ट हो गई। वेल, ये वर्कर इसे कंट्रोल करने की बजाय डर कर वहां से भाग गया। सीरियसली, जिस जगह पर इस तरह के मिस्त्री मौजूद होंगे वहां तो एक ईंट भी सही से नहीं लग पाएगी।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।